नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश Shivani Astro चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसे कि मैं आप लोगों को दशा और Antardasha के विषय में बता रहा हूँ, आज उसी सीरीज में उसका नया पार्ट, पार्ट थ्री, दशा Antardasha के ऊपर, उस कैसे फल होते हैं, उसके दशा के कैसे Antardasha के फल होते हैं, उसी के ऊपर उसका पार्ट थ्री मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दो पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो मैंने आपको पढ़ा लिए हैं, तो उन लेसन्स को, उन पार्ट को देख लीजिए। उन पार्ट्स में आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि दशा में रिजल्ट कैसे मिलते हैं। जो कुछ बाकी है वो मैं आने वाले एक या दो वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा, तो उससे दशा के रिजल्ट को निकालने में या दशा के रिजल्ट को प्रेडिक्ट करने में कभी भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब जैसे अब उसका हम आपको दिखाते हैं कि दश-, दशा का मैं आपको, अ, प्रेजेंटेशन पावर पॉइंट पर दिखा देता हूं, तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा। उससे एक सेकेंड, ये जैसे आप देख रहे हैं, हाँ, ये जैसे आप देख रहे हैं कि हमारा जो पहले लेक्चर में वो यहाँ तक कंप्लीट हो गया था। हमने लास्ट में बताया था कि यह देखना है कि जिस ग्रह की महादशा चल रही है वह कहाँ पर है और जिस ग्रह की Antardasha चल रही है वह कहाँ पर है। यदि दोनों एक दूसरे से छठे आठवें बारहवें हैं तो उनकी दशा हमेशा बड़ी खतरनाक होगी, खराब होगी। ये आप ध्यान रखिए। उसको षडाष्टक की दशा भी बोलते हैं, छह आठ की दशा को। तो आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि अगर किसी ग्रह की महादशा चल रही है और जिस ग्रह की Antardasha चल रही है वो आपस में कहाँ है, और यदि वो महादन-, महादशा से गिरने पर छठे आठवें या बारहवें भाव में हो तो वो दशा नुकसानदायक होती है। ये आपको मैंने बता दिया था। अब दूसरा इसके अंदर मैं आपको चीज बताना चाहता हूं। सपोज कीजिए, जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि महादशानाथ स्वामी जन्म कुंडली में बलवान हो। जन्म कुंडली में बलवान कैसे होगा महादशानाथ स्वामी? दो ही चीज होती है। मैंने कहा कि रिजल्ट जो आते हैं बेसिकली Antardasha में आते हैं, Antardasha देखनी चाहिए, महादशा उसको सपोर्ट करती है। अब महादशा नाथ को आप देखना चाहते हैं तो महादशानाथ कुंडली में बलवान कैसे हो, उसका भी बड़ा फर्क पड़ता है। बलवान होने के लिए उसको केंद्र त्रिकोण में होना चाहिए, उसको लाभ भाव में होना चाहिए, उसको धन भाव में भी चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है उसको होने के लिए। उच्च राशि का हो, स्वयं राशि का हो या मित्र राशि का हो, शुभ कतरी योग में हो, तो वो बलवान होगा दशानाथ। तो दशानाथ अगर बलवान है कुंडली के अंदर किसी का, केंद्र त्रिकोण का मालिक है, केंद्र त्रिकोण में बैठा हुआ है और लाभ भाव में बैठा है, धन भाव में बैठा है, शुभ कतरी योग में बैठा है, स्व राशि में, मित्र राशि में या उच्च राशि में बैठा है, तो वो लगन से जिस भाव में गोचर करेगा, महादशानाथ स्वामी अगर बलवान हो तो लगन से जिस भाव में वो गोचर करेगा, आप गोचर देखिए, उस भाव की वो पुष्टि करेगा। जैसे इस कुंडली में लगन छह है, तो अगर महादशानाथ स्वामी बलवान है, कोई भी महादशानाथ स्वामी आप ले लीजिए, जैसे आ, हम ये मान लेते हैं कि सपोज कीजिए यहाँ पर बृहस्पति को, बृहस्पति तो यहाँ पर नहीं ले पाएंगे, इस वाली कुंडली के अंदर आप मान, मान सकते हैं कि जैसे शनि है, शनि अगर मान लिया त्रिकोण के अंदर बैठा हुआ है या शनि त्रिकोण का स्वामी है और केंद्र में आके बैठ गया, शनि यहाँ पर केंद्र में आके बैठ जाता है, यहाँ केंद्र में शनि आके बैठ जाता है, तो होगा क्या कि जब भी शनि की महादशा चलेगी तो शनि बलवान हो गया इस कुंडली के अंदर, तो जब भी शनि की महादशा चलेगी और शनि गोचर में अगर सात नंबर राशि में आएगा तो वो दूसरे भाव के फल करेगा, आठ नंबर राशि में आएगा तीसरे भाव के फल करेगा, इस तरीके से नौ नंबर राशि में आएगा तो चौथे भाव के फल करेगा, दसवें नंबर राशि में आएगा तो पांचवें भाव के फल करेगा, तो उनके फलों में वृद्धि करेगा। एक बात आप ये ध्यान रखिए कि जो आपको दशा और Antardasha देना चाहते हैं वो रिजल्ट कभी चेंज नहीं होता। अगर दशा Antardasha आपको रिजल्ट नेगेटिव देना चाहती है तो रिजल्ट नेगेटिव ही मिलेगा। गोचर अच्छा होने से सिर्फ ये हो सकता है कि वो आपका कुछ थोड़ा सा उसको कमी पेशी उसके अंदर कर दे, उसकी थोड़ी बुराइयों में कमी कर दे या उसमें कुछ कमी कर सकता है, तो वो थोड़ी सी चीज हो सकती है। तो ये एक ध्यान देने वाली बात है कि दशानाथ और अंतर्दशानाथ जो आपको प्रॉमिस करते हैं, अगर दशा अच्छी ग्रह हुई नहीं है, दशा छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी की है, दशा किसी पीड़ित ग्रह की है, किसी निर्बल ग्रह की है, तो उसने नुकसान करना ही करना है। अच्छा गोचर से फर्क ये पड़ेगा कि उसके नुकसान में थोड़ी कमी आ जाएगी। तो वही आपको बताने का हमारा इसमें मकसद था कि जब भी महादशानाथ स्वामी अगर जन्म कुंडली में बलवान हो, अगर वो बलवान है और दशा भी आपको अच्छा रिजल्ट देना चाहती है, तो वो जब भी गोचर करेगा कुंडली से जिस भाव में, लगन से जिस भाव में गोचर करेगा, जैसे छह नंबर लगन है इसके अंदर, सात नंबर राशि में जाएगा तो दूसरे भाव का रिजल्ट अच्छा मिलेगा, आठ नंबर राशि में जाएगा तो तीसरे भाव का रिजल्ट अच्छा मिलेगा, इस तरीके से रिजल्ट मिलता चला जाएगा। इसके विपरीत अगर मान लिया कोई ग्रह निर्बल है, जैसे हम यही लेते हैं, देखिए शनि इस कुंडली में केंद्र का त्रिकोण का मालिक है, लेकिन आठवें भाव में बैठा है, और दूसरी चीज ये कि ये नीच राशि में बैठा है।
आठवें भाव में बैठना अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या है। नाश भाव बोलते हैं आठवें भाव को, रंध्र भाव बोलते हैं, और दूसरा वो नीच राशि में बैठा है। तो जब शनि आठवें भाव में बैठा है और नीच राशि में बैठा हुआ है, तो शनि जब गोचर में, जब शनि को तुम आप, आप गोचर में देखेंगे, जब गोचर कुंडली बनाए तो उसमें सेम लगन रखिए। जब शनि को आप गोचर कुंडली में देखेंगे और शनि गोचर में घूमता हुआ पाँच नंबर राशि पे आता है, मान लिया पाँच नंबर राशि कहाँ पर है, आपके बारहवें भाव में है। पाँच नंबर राशि पे शनि अगर आता है तो सीधी बात है कि शनि की शत्रु राशि है ये, तो यहाँ पर आके बारह नंबर भाव के वो नेगेटिव फल करेगा। कहने का मतलब ये है कि किसी ग्रह की महादशा जा रही है, अगर वो जन्म कुंडली में बलहीन हो, निर्बल हो, कमजोर हो और गोचर के समय अपनी नीच राशि में जा रहा हो या अपनी शत्रु की राशि में जा रहा हो या वह सूर्य के साथ अस्त हो जाए, तो जिस भाव में वो होगा लगन से, उस भाव का वो नुकसान करेगा। आप सपोज कीजिए कि दशा ही नुकसान देने वाली है और ऐसे में शनि का गोचर आपका पाँच नंबर राशि में, सिंह राशि में हो गया और शनि है निर्बल महादशानाथ स्वामी। एक तो महादशानाथ ने आपको ये बोल रखा है कि आपको रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेंगे, महादशानाथ आपकी अच्छी नहीं है। दूसरा गोचर भी उसका ऐसा हो गया कि जब वो अपने शत्रु की राशि में जा रहा है शनि, तो उस केस में क्या हुआ कि आपका पाँचवें भाव, बारहवें भाव का रिजल्ट आपको बहुत खराब मिल जाएँगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज होती है। अब इसके विपरीत अगर शनि ने अच्छे रिजल्ट देने हैं और वो फिर जा रहा है शत्रु राशि में, तो अच्छे रिजल्ट में कमी कर देगा। तो कहने का मतलब ये है कि जन्म कुंडली में अगर महादशानाथ का स्वामी बलहीन हो तो वो जिस भाव में गोचर करेगा, लग्न से जिस भाव में गोचर करेगा, उस भाव की हानि करेगा। ये आपको ध्यान में रखना है। इसके आगे आ, मैं आपको बताता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि दशानाथ से, दशानाथ से ये आपको देखना है गोचर के अब दशा किसी की चल रही है, सपोज कीजिए अब दशा चल रही है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि भाई आपको इस दशा में अच्छे फल कब मिल जाएँगे या अच्छी चीजें, अच्छी चीजें कब प्राप्त होंगी आपको, इसमें दशा में आपको हैप्पीनेस या सुख या सेटिस्फेक्शन कब प्राप्त होगा। तो उसके लिए चंद्रमा की बहुत इंपॉर्टेंट आ जाती है। अब चंद्रमा की इंपॉर्टेंस क्या है इसके लिए कि सपोज कीजिए कि दशानाथ कहीं बैठा हुआ है, कहीं भी बैठ जाए दशानाथ, चाहे वो इस चार नंबर राशि में बैठ जाए, चाहे वो सात नंबर राशि में बैठ जाए, कहाँ जहाँ चाहे वो दशानाथ बैठ सकता है। तो दशानाथ जिन स्थानों पर बैठेगा उस स्थान से, नंबर वन, दशानाथ जिस स्थानों पे होगा तो जब चंद्रमा गोचरवश दशानाथ की उच्च राशि में आएगा, दशानाथ की स्वय राशि में आएगा, दशानाथ के मित्रों की राशि में आएगा, या दशानाथ से तीसरे, पांचवें, छठे, सातवें, नवे, दसवें और ग्यारहवें भाव में आएगा तो हमेशा रिजल्ट अच्छा करेगा। I repeat, जहां पे दशानाथ बैठा है उस जगह को मार्क कर लीजिए। चार नंबर में बैठा है तो चार नंबर को मार्क कर लीजिए। जब भी दशानाथ, जो भी आपका महादशानाथ है या अंतर्दशानाथ है, दशानाथ का कहने का मतलब है चाहे वो महादशानाथ हो, चाहे वो अंतर्दशानाथ हो या प्रत्यंतर दशानाथ हो, जब भी वो अंतर्दशानाथ की उच्च राशि में आएगा, कौन? चंद्रमा। अंतर्दशानाथ मान लिया आपका, सपोज कीजिए कि चंद्रमा है, चंद्रमा तो खैर हम ले ही रहे हैं अलग से, सूर्य है अंतर्दशानाथ आपका, तो सूर्य की उच्च राशि कौन सी हुई? मेष। सूर्य की उच्च राशि मेष हुई। तो चंद्रमा जब मेष में आएगा, या जैसे ये आपकी सिंह राशि है, इस कुंडली के अंदर आप देखें ये सिंह राशि है, इसका स्वामी सूर्य बनता है। अगर सूर्य कुंडली मान लिया वो आपका चार नंबर राशि में बैठा हुआ है सूर्य, तो चार नंबर राशि में जब सूर्य बैठा हुआ है तो जब भी दशानाथ से यानी चंद्रमा इस सूर्य से सूर्य की उच्च राशि में, यानी उच्च राशि कौन सी हुई? मेष, प्रथम भाव में जब चंद्रमा यहां पर आएगा तो सूर्य के रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। सूर्य की स्वय राशि में, यानी सूर्य की स्वय राशि कौन सी हुई? पांच नंबर राशि हुई, अपनी राशि। जब इसमें आएगा सूर्य गोचर में चंद्रमा, तो सूर्य के फल अच्छे मिलेंगे। सूर्य के मित्र की राशि में, यानी मित्र कौन कौन हो गए सूर्य के? गुरु हो गया, यानी नौ नंबर राशि में, बारह नंबर राशि में जब वो आएगा तो फल, चंद्रमा आएगा तो फल अच्छे मिलेंगे उस दशा में। और फिर ये कहते हैं, ये जो श्लोक मैंने आपको बताया ये बेसिकली फल दीपिका का है जो श्लोक बताया गया है, इसमें थोड़ा एक्सप्लेनेशन में जरा सा ये है कि अगर आप ये देखें, चंद्रमा दशानाथ की उच्च राशि में आता है नंबर एक, दशानाथ के मित्रों की राशि में आता है तो अच्छा होता है दो, दशानाथ के स्वय राशि में आता है तो अच्छा होता है तीन, दशानाथ से तीसरे, पांचवें, छठे, सातवें, नवे, दसवें और ग्यारहवें, यानी सात स्थानों पे, सात स्थानों पे अगर आता है तो अच्छा होता है। तो सात प्लस तीन दस स्थान, यानी बारह स्थानों में से दस स्थान पे चंद्रमा अगर दशानाथ से आ रहा है तो वो अच्छा माना जा रहा है। तो ये एक छोटी सी आ, लगता है कि श्लोक में कहीं आ, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन के अंदर कहीं प्रॉब्लम है। आ, मैं बिल्कुल इस आ, उसमें नहीं हूं, इस ज्ञान पे नहीं हूं कि मैं कुछ फल की श्लोक की व्याख्या के बारे में कह सकूं, लेकिन जहां तक मुझे लगता है कि इस श्लोक का मतलब यह है, जो पढ़ा है श्लोक मैंने, कि दशानाथ से अगर तीसरे, पांचवें, छठे, सातवें दशानाथ से त्रिशडाय भाव, त्रिशडाय भाव कौन सा होता है? तीन, छह, दस, ग्यारह, त्रिकोण पाँच और नौ और सातवां भाव, इनमें जब चंद्रमा आएगा और अगर इन भावों में शर्त यह है कि या तो दशानाथ की उच्च की राशि हो या दशानाथ की स्वय राशि हो या दशानाथ के मित्रों की राशि हो, तो जब इन भावों में चंद्रमा आएगा तो अच्छे फल मिलेंगे। तो इस श्लोक का अर्थ आप ये लगाइए कि जब भी चंद्रमा दशानाथ के, दशानाथ से जहाँ दशानाथ बैठा हुआ है वहाँ से तीसरे, पांचवें, छठे, सातवें, नवें, दसवें और ग्यारहवें इन भावों में आएगा और इन भावों में अगर दशानाथ की स्वय राशि है या दशानाथ की उच्च राशि है या दशानाथ के मित्रों की राशि है तो वहाँ पे चंद्रमा अच्छा फल करेगा। उस टाइम पे आपको अच्छे अच्छे फल मिलेंगे। ये आपको देखने के लिए बहुत जरूरी है कि जब भी आप ये देखें तो इस तरह चेक कर लें, क्योंकि चंद्रमा बहुत स्पीड चलता है, तो चंद्रमा आपको किसी भी दशा के अंदर बहुत जल्दी बता सकता है फल कैसे मिलने वाले हैं। अब सपोज कीजिए कि आपको दस दिन बाद आप ये देखते हैं कि चंद्रमा गोचर में दस दिन बाद ऐसी राशि में प्रवेश कर जाएगा दशानाथ से जो दशानाथ के मित्र की राशि है, तो that is the best time for you. उस समय कोई इन्वेस्टमेंट कर लीजिए, उस समय कोई काम शुरू कर लीजिए, आपको सफलता मिल जाएगी, क्योंकि वो उस राशि में आ रहा है जिस राशि में सब गोचर अच्छा होता है। तो ये छोटे-छोटे सवाल जो होते हैं जिनसे पूछना आपको लगता है कि भाई हम इन्वेस्टमेंट कब करें या कैसे करें या कब चलें, कोई भी चीज का आपको माइंड में क्वेश्चन है तो आप देख लीजिए इस चीज को कि जो दशानाथ आपका है, पहली बात तो ये कि दशानाथ भी आपका अच्छा होना चाहिए, अच्छे रिजल्ट देने वाला होना चाहिए, वो नहीं ऐसा हो कि गलत रिजल्ट देने वाला हो। और दशानाथ से फिर आप चेक कर लीजिए कि चंद्रमा किन स्थान पर है। चंद्रमा अगर मान लिया दशानाथ से तीसरे, पांचवें, छठे, सातवें, दसवें और ग्यारहवें और नौवें स्थान पर है और वहाँ पर कहीं पे भी उसके मित्र की राशि है या उसकी दशानाथ की उच्च की राशि है या दशानाथ की अपनी खुद की राशि है, तो जब चंद्रमा वहाँ होगा तो आपको अच्छे फल मिलेंगे उस पीरियड में, क्योंकि सवा दो दिन चंद्रमा एक राशि में रहता है, तो उस पीरियड में आप चाहें तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आप चाहें कोई अपना अच्छा काम शुरू कर सकते हैं, तो आपको सफलता मिलने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। तो एक ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैंने आपको बताई। दूसरी बात, जिस ग्रह की या ग्रह अंदशा या Antardasha जा रही हो, कोई भी ग्रह ले लीजिए आप, चाहे शनि लीजिए चाहे मंगल लीजिए, उसकी दशा या Antardasha जा रही है, मान लिया मंगल की Antardasha जा रही है, तो गोचर में जब वो अपनी नीच राशि में या शत्रु राशि में जाएगा तो वो कष्ट देगा। गोचर में बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो मंगल की Antardasha जा रही है, मंगल की Antardasha है और मंगल आज के गोचर में, आज का गोचर देखिए, जन्म कुंडली का नहीं, जो आज का गोचर है, आज जो गोचर कुंडली है वो देखिए, अगर वो आज के गोचर में अपनी शत्रु राशि में है या अपनी नीच की राशि में है या सूर्य के साथ बैठ के अस्त हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में उसके फल अच्छे नहीं मिलेंगे। ये आपको ध्यान देने वाली बात है। इसके विपरीत अगर अंतर्दशानाथ अपनी स्व राशि में, अपनी उच्च राशि में या अपने मित्र की राशि में भ्रमण कर रहा है तो वहां पर वो अच्छे फल देगा। तो ये आपको ध्यान देने वाली बात है। ये बहुत इंपॉर्टेंट गोचर की सिस्टम है ये वाला। हालांकि जो गोचर है वो मैं आपको डिटेल में आगे पढ़ाऊंगा, अभी तो मैंने केवल दशा के अंदर जो छोटा थोड़ा सा गोचर का भाव है वो टच किया है, नहीं तो गोचर बहुत तरह के गोचर होते हैं। ग्रहों का ग्रहों से गोचर होता है, चंद्रमा से गोचर होता है, दाता ग्रह और कर्ता ग्रह का गोचर होता है, ट्रांजिट इन ट्रांजिट होता है। तो वो अभी आगे मैं आपको बताऊंगा सब्जेक्ट उसके अंदर, तो सब चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो लेकिन इस चीज को भी बहुत ध्यान से आप सुनते रहिए। उसके बाद जो पॉइंट आता है वो ये आता है कि जिस ग्रह की दशा या Antardasha हो, कोई भी ग्रह, मान लिया सपोज कीजिए बुध की है, बुध की Antardasha है, जब वो गोचर में अपनी खुद की राशि में आ गया, उस खुद की राशि कौन सी है उसकी, मिथुन है या कन्या है, या अपनी उच्च की राशि में आ गया और साथ में वक्री हो गया, रिट्रोग्रेड हो गया, तो उस समय बहुत अच्छा फल मिलेगा आपको। तो ये भी ध्यान रखिए, जिनका अंतर्दशानाथ फास्ट मूविंग प्लेनेट है तो वो तो खास तौर से ध्यान रख सकते हैं कि ये, क्योंकि बुध जो है वो भी जल्दी चलता है, बहुत जल्दी तीस दिन के अंदर घर चेंज कर देता है। शुक्र की अगर किसी की Antardasha है तो शुक्र भी बहुत जल्दी जल्दी घर चेंज करता है, राशि चेंज करता है। तो देख लीजिए कि शुक्र जो है अपनी राशि में कब आने वाला है गोचर में, अपनी उच्च की राशि में कब आने वाला है, तो वो बढ़िया फल करेगा। और बाई चांस अगर वो वहां उस समय सूर्य से पांचवा, सूर्य से उसकी स्थिति ऐसी बन जाती है कि वो वक्री हो जाता है, तो फिर तो बहुत अच्छा फल मिलेगा, क्योंकि वक्री होने से उसका चेष्टा बल बढ़ जाता है और उसमें अच्छा फल मिलना शुरू हो जाता है। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट है जिसको आपको ध्यान रखना है कि जिस ग्रह की भी दशा या Antardasha आपकी हो, जब भी वह गोचर में अपनी स्वयं राशि को प्राप्त होता है या उच्च राशि को प्राप्त होता है और साथ में वक्र हो जाता है या वक्र हो जाता है, तो वो हमेशा अच्छा फल आपको देगा। तो ये एक चीज है। फिर उसके बाद आपका ये आता है कि मान लिया कोई ग्रह जिसकी दशा चल रही है, सपोज कीजिए मंगल ही है, मंगल आपके केंद्र त्रिकोण का मालिक है, केंद्र त्रिकोण में ही बैठा है, मंगल आपके शुभ कतरी योग में है, उस पर शुभ ग्रहों की दृष्टि है, यानी मंगल बहुत बलवान है आपका, तो इसका मतलब मंगल की दशा आपके लिए बड़ी अनुकूल दशा है, आपको शुभ फल देने वाली दशा है। तो मंगल की दशा या Antardasha चल रही है, अब ये आप सोचिए कि मंगल की दशा चल रही है या Antardasha चल रही है, कोई भी ले लीजिए, आप Antardasha लीजिए क्योंकि Antardasha में ही मेन रिजल्ट मिलते हैं सारे। तो अब उस Antardasha का शुभ फल मिलेगा कब, ये आपको ध्यान देने वाली बात है, सोचने वाली बात है कि Antardasha तो चल रही है मंगल की, लेकिन उसका शुभ फल मिलेगा कब? उसका शुभ फल मिलेगा जब, जब Antardasha जिसकी चल रही है या दशा जिसकी चल रही है उसकी उच्च राशि में गोचर में सूर्य आ जाएगा। सूर्य तीस दिन में चलता है तो सूर्य जल्दी पहुंचेगा या गुरु आ जाएगा। ये आप ध्यान रखिए कि अगर किसी ग्रह की दशा चल रही है और आपको वो उस ग्रह के रिजल्ट अच्छे मिलने वाले हैं, इवन चाहे तो आप नेगेटिव रिजल्ट मानिए कि नेगेटिव मिलने वाले हैं, लेकिन मिलेंगे कब, ये वाली बात है खाली। मिलेंगे जब, जब उसकी अच्छे रिजल्ट अगर मिलने वाले हैं तो जब उसकी, जब सूर्य उसकी उच्च राशि में, जो भी जिसकी दशा चल रही है उसकी सूर्य की उच्च राशि में वो आ जाएगा। जैसे मंगल है, मंगल की उच्च राशि क्या होती है? मकर। अब मंगल की Antardasha आपकी चल रही है और मंगल आपके लिए बहुत अच्छा ग्रह है, आपको शुभ रिजल्ट देने वाला है। मंगल बलवान है कुंडली के अंदर। तो जब मंगल की दशा चल रही है तो जब भी सूर्य मंगल की उच्च राशि में आएगा, मंगल की उच्च राशि कौन सी हुई? मकर। यानी सूर्य जब मकर में आएगा तो रिजल्ट अच्छे मिलेंगे, उस दौरान आप अच्छे अच्छे काम कर सकते हैं। या जब भी मकर राशि में, मंगल की उच्च राशि में गुरु आएगा, बृहस्पति आएगा, तो आपको रिजल्ट बहुत अच्छे मिल सकते हैं और आप अच्छा अच्छा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो आज मैं इतना ही आपको बताऊंगा, इससे आगे मैं दशा में और नेक्स्ट पार्ट में चलूंगा। आशा करता हूं कि आपको समझ आ रहा होगा और यदि कोई चीज आपको दिक्कत करे तो आप कमेंट्स में डाल दीजिए, मैं इसको कोशिश करूंगा कि ठीक से आपको बता सकूं। तो लगता है अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो, तो <clears throat> sorry kindly subscribe कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, उससे मेरा मोटिवेशन बहुत बना रहता है। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।